हेलो हेलो दोस्तों, आप सभी कैसे हो? आई आप सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। तो आप सभी का पुष्पा लाइफ में स्वागत है दोस्तों। तो आप सभी का न्यू ब्लॉग में स्वागत है। और ये नाइट का समय है, यानी रात का। तो खाना पीना हो चुका था, सारे काम मैंने कर लिए थे, किचन किचन की क्लीनिंग विलिंग हो गई थी। तो यहाँ पे इनके पापा शाम को सब्ज़ी लेकर आए थे, तो लगे हाथ ना जो भी मेरे किचन के जूठे वूठे सब मैंने साफ़ करके किचन की क्लीनिंग करने के बाद मैंने सोचा कि चलो ये सब भी मैं धो देती हूँ। और हमारे यहाँ ना आज अभी ना शाम को थोड़ी सी बारिश हुई थी, तो मौसम ना ठंडा और फिर से कर दिया है। तो यहाँ पे ना सब्जियाँ भी लेके आए थे, आलू भी लेके आए थे, क्योंकि आलू भी ख़त्म हो चुकी थी। और मैं ब्लॉग की स्टार्टिंग रात से ही कर रही हूँ और ना यहाँ पे ये सब काम रात वाले काम ये सब निपटा लूँगी ना तो सुबह को परेशानियाँ कम होंगी, क्योंकि सुबह के जान सकते हो कि हर माएँ जानती हैं कि सुबह का टाइम कितना बिज़ी सा होता है। और ये धनिया ना मैंने गिलास में पानी भर के डाल दिया है, ये दो तीन तीन दिन तक ना हरी भरी सी रहती है, तो ऐसे ही करके मैनेज करके रख दी हूँ। और यहाँ पे ना इन चीज़ों को मैंने धोया था ना, इसको मैं पंखे की हवा में रखूँगी, तो जी रात भर तक इसकी जो भी है ना पानी, जो इनकी नमी है ना वो चली जाएगी और हमारी सब्जियाँ ख़राब भी नहीं होंगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे बेडशीट जो है ना टुकड़ा हो मैंने कॉटन वाली ही है, मैंने इसको बिछा दिया था। और जो भी सब्जियाँ लेके आए थे ना, मटर छीमी थे, टमाटर, बैगन, बंद गोभी, तो ये सब मैं यहीं पे रख दूँगी। तो ना यहाँ पे पंखे की हवा से जितनी भी इसके नमी है ना वो सूख जाएँगी और सब्जियाँ हमारी जल्दी ख़राब भी नहीं होगी। तो नमी के कारण ना सब्जियाँ ख़राब हो जाती है, तो ये पंखे की हवा से आराम से सूख जाएगी। और इन चीज़ों को मैं निपटा ले रही हूँ अभी, क्योंकि सुबह में मुझे ये सब झेलना ना पड़े और आराम से ये रात भर इसकी सब्जियाँ ना सूख जाएँगी पानी इसका। तो बस यहाँ पे स्लेब काउंटर को मैंने थोड़ा सा पानी था ना वो मैंने साफ़ कर दिया है। और ये काम भी मेरा ज़रूरी है, क्योंकि सुबह में हर माएँ ना सुबह <laughs> में क्या बनाए अपने बच्चों लोग के लिए ना वो नाइट को ही डिसाइड कर लेती हैं। तो बस मैं भी ना बच्चों लोग के लिए कल बनाऊंगी रवा इडली। तो यहाँ पे मैंने सूजी ख़त्म हो चुकी थी, तो मैंने सूजी मंगवाया था और यहाँ पे मैंने सूजी डाल दी है। जो बनाने का रहेगा ना वो मैंने निकाल के रख दी हूँ, क्योंकि सुबह मुझे मॉर्निंग को उलझन सी नहीं होगी, क्योंकि किचन में आते ही साथ <laughs> सभी चीज़ें सामने मिलेंगे ना तो आराम से वो काम जल्दी भी निपट जाता है। तो बस यही सब काम मैं रात को ही कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने दही में जोरन डाल दिया है, यानी मैंने दही दूध में ना थोड़ी सी दही डाल दी है तो मेरी दही अच्छे से जम जाएगी। तो यहाँ पे मैंने दही भी मंगवा लिया था तो मैंने यहाँ पे दही दही, रवा और दही का ही इडली बनाऊँगी। तो कभी कभी ये बन जाती है, नहीं तो चावल का बनाती हूँ तो जैसा होता है ना वैसे ही बनाती हूँ। तो ये सब मैंने दोनों दोनों चीज़ें ना किचन में ही रख दी है ताकि उठ के साथ ये मुझे मिल जाए। तो बस यहाँ पे सीन को सबसे पहले मैंने यहाँ पे फिनाइल डाल दिया है और बस बत्तियाँ बुझाऊँगी दोस्तों और मिलूँगी आप सभी से नेक्स्ट मॉर्निंग को। तो दोस्तों यहाँ पे मॉर्निंग हो चुकी है और आप सभी को मिल रही हूँ मैं नेक्स्ट डे में। तो देख सकते हो सूर्य देवता निकल चुके हैं और मैं आ गई हूँ अपने किचन में, जो भी मेरी फ्रेश व्रेश होके मैं आ गई हूँ। और ये रही देखिए मेरी दही अच्छी खासी जमी थी। तो बस यहाँ पे मैंने नाइट में ही तैयारी करके रखा था ना, उसको मैं यहाँ पे रवा और यानी सूजी और दही को अच्छा सा फेंट लूँगी और इसको थोड़ी देर छोड़ दूँगी ताकि ये सूजी ना अच्छा सा फूल जाए। तो थोड़ा सा टाइम लगता है इसको फूलने में और फूलेगी ना तो अच्छा सा इडलियाँ बनती हैं फूली फूली। तो जब तक मैं चटनियों की तैयारी करूँगी ना तब तक इसको मैं अच्छे से फेंट लूँगी। और यहाँ पे सबसे पहले मैंने किचन में आते ही ना सूजी और दही को अच्छे से मिला के मैंने इसको फूलने के लिए दे दूँगी ताकि इसकी आराम से फूले। तब तक मैं यहाँ पे चटनियों का प्रिपरेशन भी कर लूँगी। तो यहाँ पे बच्चों लोगों की आज लिए मैं इडली ही बना रही हूँ और एग्ज़ाम हो ही रहा है मतलब बेटी की एग्ज़ाम हो चल रहा है। तो यहाँ पे मैंने, उसने कहा था कि मम्मी मुझे इडली बना देना। तो बस यहाँ पे यहाँ मैं चना और एक मिर्च डाली है, लहसुन की कलियाँ और कड़ी पत्ता से मैंने यहाँ पे छोंक लगा के इस चने दाल को फ्राई कर लूँगी। बादाम ख़त्म हो चुका है क्योंकि बादाम रहता है ना बच्चों लोग तो बादाम बच्चे लोग ना ऐसे ही खा जाते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ी सी इमली ली है और यहाँ पे मैंने ना काली मिर्च जीरा को हल फ्राई कर दिया था, उसका पाउडर बनाऊँगी। और यहाँ पे देख सकते हो सूजी अच्छे से फूल चुकी थी और इसमें मैं अच्छे से फेंट लूँगी इसको कुछ देर तक। तो फूल इस, इसे ना सूजी सूजी की इडलियाँ ना काफ़ी फूली फूली सी बनती है। तो मैंने यहाँ पे इडली का मतलब इडली बनाने के लिए मैंने पानी गर्म होने के लिए दे दिया था और बस इडली डांचे में मैंने थोड़ा सा तेल ग्रीस कर दिया है और यहाँ पे मैं बैटर को डाल दे रही हूँ। तो ना यहाँ पे ना जो भी है ना बच्चे लोगों ना, बच्चे लोग को मेरे घर में बच्चों लोग को इडलियाँ काफ़ी पसंद आती है और हफ़्ते में तो मेरे घर में ना इडली बन ही जाती है क्योंकि ये लोग को ना ज़्यादा ही अच्छा लगता है साउथ डिश तो इडली, डोसा ये सब ज़्यादा खाना ये लोग पसंद करते हैं। तो अच्छा भी होता है, हेल्दी भी हो जाता है और मैं काफ़ी बार आप सभी से ये रेसिपी शेयर भी की हूँ। तो यहाँ पे मेरी ना पानी अच्छी खासी खोल रही थी और मैं यहाँ पे इंडक्शन में ही बना रही हूँ क्योंकि ना इसमें इडली में लगा के रख दूँगी ना तो ये जब बन जाती है ना तो वो अपने ही ऑफ़ हो जाती है। तो बस यहाँ पे मैं मीठी चटनियाँ भी बना लूँगी क्योंकि बच्चे लोग को ना सांभर से ज़्यादा मीठी चटनी और दाल वाली चटनी से इडली खाना पसंद आता है। हमारे घर में सांभर काफ़ी कम ही बनती है, ज़्यादातर तो चटनियों के साथ बच्चे लोग इडली खाना पसंद करते हैं। तो बस यहाँ पे मैंने गुड़ और थोड़ी सी इमली के पल्स डाल दिए हैं और इसको भी मैं चटनी बना लूँगी चना दाल की क्योंकि ये अच्छे से मैंने इसको फ्राई कर लिया था।
और यहाँ पे इडलियाँ भी बन के रेडी हो चुकी थी, तो देख सकते हो इडली को मैं यहाँ पे निकाल के रखी हूँ। और एक ढांचा में ना थोड़े से कम हुए थे, तो बच्चों लोग के लिए ये ना दिन भर के नाश्ता बन के रेडी हो चुका है, मीठी चटनी और दाल की चटनी के साथ। हेल्दी सा ब्रेकफास्ट बच्चों लोग का बन गया है और मैं बच्चों लोग को सर्व भी कर दूँगी और लेके भी जाएंगे। तो ये दोनों का ना दिन भर यही चलता है। इडली जब बनती है ना तो कुछ और कुछ नहीं मांगते हैं, ये यही खाना ये लोग पसंद करते हैं। तो मुझे अच्छा भी लगता है ना कि बच्चे लोग इस बहाने तो सूजी को खाते हैं। मेरे घर में ना सूजी का हलवा कभी भी बच्चे लोग नहीं खाना पसंद करते हैं, इसलिए। तो यहाँ पे बेटी हो गई है रेडी और बेटा निकल चुका है। तो बस यहाँ पे बेटी खुद, मैंने उसको बाल में कंघी कर दिया था और वो अपने से ही रेडी हो रही है। तो दोनों बच्चे ना आज नहा लिए थे क्योंकि ठंड थोड़ी सी कम हो गई है ना, इसीलिए। तो ये देखिए भगवान का आशीर्वाद ले रही है। दोनों बच्चे के निकलने के बाद यहाँ पे मेरी हो जाती है क्लीनिंग का काम। तो बस किचन की क्लीनिंग तो हो गई है, बस अब घर की यहाँ पे इस रूम की क्लीनिंग कर रही हूँ। तो झाड़ू अच्छा से लगा लूँगी और ना मॉर्निंग को, अर्ली मॉर्निंग को उठती हूँ ना तब झाड़ू एक बार लगाती हूँ, उसके बाद बच्चों लोग के जाने के बाद अच्छे से ना झाड़ू लगाती हूँ, क्योंकि बेड वेड जब जो बेडशीट वेडशीट उठाते हैं ना तो गंदा हो ही जाता है। तो बस उन लोग के जाने के बाद अच्छा से झाड़ू लगा लेती हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं किचन से स्टार्टिंग कर रही हूँ पोछे की। तो बस सुबह का काम होता है यही झाड़ू पोछा बच्चों लोग के जाने के बाद। तो यहाँ पे मैं पोछा लगा लूँगी। और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगी, जो भी मेरे वीडियो में आते हैं तो प्लीज़ एक लाइक और जो न्यू जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों <clears throat> जाने से पहले एक प्यारा सा कमेंट भी दे के जाइएगा और यदि वीडियो में थोड़ी बहुत कमी लगती हो ना तो प्लीज़ ज़रूर बताया कीजिएगा दोस्तों। तो बस यहाँ पे मेरी क्लीनिंग विलिंग हो रही है और वीडियो को ज़्यादा लॉन्ग नहीं करूँगी। तो बस यहाँ पे यहाँ पे मेरी जो भी मॉर्निंग की क्लीनिंग होती है ना, डेली की होती है ना, वो मैं कर लूँगी और मिलूँगी आप सभी से अच्छे वीडियो अच्छे से ब्लॉग के साथ दोस्तों। तो tata bye bye, take care, thanks for watching दोस्तों। फिर मिलूँगी अच्छे से वीडियो के साथ। Bye bye.